तो यहाँ पे हमने देखा कि जो आपका दोनों के बीच में एंगल है कि अगर हमारी लेंथ इस डायरेक्शन, मैग्नेटिक फील्ड जो है वो इस डायरेक्शन में है और लेंथ को हमने जो है उसके परपेंडिकुलर रखा हुआ है, तो दोनों के बीच में जो एंगल होगा वो 90 डिग्री का होगा। तो यहाँ पे फिर फोर्स का जो वैल्यू आएगी वो क्या आएगी आपकी F is equal to B I L. तो बी की वैल्यू हमने पुट किया है यहाँ पे, बी आपको गिवन है मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू 0.27 और आई की वैल्यू आपको गिवन है, करंट की वैल्यू आपको 10 एम्पियर गिवन है, तो उसकी वैल्यू हमने 10 पुट कर दी है। और जो लेंथ है यहाँ पे वो आपको 3 सेंटीमीटर गिवन है, तो उसको आप मीटर में चेंज करोगे, ठीक है, इसको ऐसा यूनिट में चेंज करोगे तो ये हो जाएगी आपकी 3 into ten S to power minus two metre, ठीक है। तो यहाँ पे सब इस फॉर्मूले में पुट करोगे तो फोर्स की वैल्यू आपकी कितनी आएगी, 8.1 into ten S to power minus two newton, ठीक है। तो यहाँ पे हमने किया, इसमें हमने देखा था कि कोई भी जो आपकी वायर है उसको आपने सोलिनॉइड के अंदर रखा है कि जो सोलिनॉइड की मैग्नेटिक फील्ड है उस पर कितना फोर्स लगाएगी। तो ये फोर्स का फॉर्मूला हमें याद रखना है, F is equal to B I, B I L sine theta, और थीटा जो होता है that is the angle between B and L. Next question इसमें गिवन है एग्जाम्पल, एग्जाम्पल 2 इसमें आपको गिवन है, a straight wire of mass 200 gram and length 1.5 metre carries a current of 4 ampere. It is suspended in mid air by a uniform horizontal magnetic field B. What is the magnitude of magnetic field? ठीक है, तो ये हमें बताना है what is the magnitude of magnetic field. तो इस क्वेश्चन में आपको क्या गिवन है कि कोई भी आपकी एक स्ट्रेट वायर है, कोई भी आपकी एक स्ट्रेट वायर है जिसका मास जो है वो 200 ग्राम गिवन है और उसकी जो लेंथ है, एक आपके पास वायर है, उस वायर का जो मास है वो 200 ग्राम गिवन है और उस वायर की जो लेंथ है वो 1.5 सेंटीमीटर, अ, 1.5 मीटर है। It carries a current of 4 ampere, तो ये आपके 4 एम्पियर के करंट को कैरी करती है। It is suspended in mid air by a uniform horizontal magnetic field B, तो इसको सस्पेंड किया गया है, ठीक है, in the uniform magnetic field B. What is the magnitude of magnetic field, ठीक है, तो ये जो है मैग्नेटिक फील्ड का मैग्नीट्यूड हमें यहाँ पे निकालना है। तो इस क्वेश्चन को ध्यान से देखो, यहाँ पे आपको एक स्ट्रेट वायर गिवन है, उस स्ट्रेट वायर का जो मास है वो आपको, अ, 200 ग्राम गिवन है और जो उसकी लेंथ है वो 1.5 मीटर गिवन है और उसका जो करंट है वो आपका 4 एम्पियर का करंट है, ठीक है। इट इज़ सस्पेंडेड इन, तो इसको कहाँ पे सस्पेंड किया गया है, एक मै-, मैग्नेटिक फील्ड के अंदर इसको सस्पेंड किया गया है, एक magnetic field, uniform magnetic field के अंदर इसको सस्पेंड किया गया है। तो what is the magnitude of magnetic field, ठीक है, तो यानी कि यहाँ पे फिर क्या होना चाहिए कि इसमें जो आपकी यहाँ पे वायर गिवन है, ये वायर, तो वायर का जो वेट होगा एम जी, वो आपका हमेशा किसकी तरफ होता है, नीचे, एक्टिंग वर्टिकली डाउनवर्ड, ठीक है। और इस पे जो मैग्नेटिक फोर्स लगेगा वो ये होगा आपका force due to the magnetic field, क्योंकि वायर आपकी क्या है, it is suspended, ये आपकी लटकी हुई है, it is suspended. तो सस्पेंडेड का मतलब क्या है कि इस पे जो लगने वाला मैग्नेटिक फोर्स है जो कि आपका अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है और इसका जो वेट है जो आपका डाउनवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है, दोनों क्या होने चाहिए, आपके इक्वल होने चाहिए, तभी वो फोर्स आपकी क्या, वो वायर आपकी क्या करेगी, सस्पेंड करेगी, ठीक है। तो सस्पेंड का मतलब कि इस वायर का जो वेट है जो कि आपका नीचे की तरफ लग रहा है वो किसके बराबर होना चाहिए, जो इस पे फोर्स लग रहा है मैग्नेटिक फील्ड की वजह से, और वो जो है आपका अपवर्ड डायरेक्शन में होगा, ठीक है। तो जैसे मैंने अभी बताया कि ये जो आपकी वायर है इसका जो वेट है एम जी, वो हमेशा आपका वर्टिकली डाउनवर्ड होता है, और मैग्नेटिक फील्ड की वजह से जो इस पे फोर्स लगेगा एफ, जो किसके बराबर होगा, बी आई एल. तो ये अगर ये दोनों फोर्स बराबर होंगे तभी ये वायर जो है आपकी सस्पेंड कर सकती है in the uniform magnetic field, यानी कि ये वायर आपकी मैग्नेटिक फील्ड में सस्पेंडेड है, लग रही, लटकी हुई है। इसका मतलब दोनों फोर्सेस क्या हैं, ये आपके इक्वल हैं। इसका मतलब ना तो वो वायर आपकी ऊपर की तरफ जा रही है, ना वो वायर आपकी नीचे की तरफ जा रही है, वो सस्पेंडेड है एक ही पॉइंट पे। तो इसका मतलब कि यहाँ पे जो दोनों फोर्सेस हैं वो आपके बराबर हैं। इसका मतलब जो वेट है वो है आपका एम जी और जो आपका मैग्नेटिक फील्ड का जो फोर्स है वो है आपका बी आई एल. तो यहाँ से हम किसकी वैल्यू निकाल सकते हैं, बी की वैल्यू निकाल सकते हैं। तो क्योंकि हमसे बी की वैल्यू पूछी गई है तो बी किसके बराबर आएगा आपका M G upon I L. M की वैल्यू आपको गिवन है 200 ग्राम, तो इसको किलोग्राम में चेंज कर दोगे। लेंथ की वैल्यू गिवन है आपको 1.5, करंट की वैल्यू गिवन है आपको 4 एम्पियर। एम की वैल्यू 200 ग्राम गिवन है तो इसको किलोग्राम में चेंज करोगे। जी की वैल्यू होती है आपकी 9.8, करंट गिवन है यहाँ पे 4 एम्पियर और लेंथ गिवन है आपको 1.4, 1.5 मीटर, ठीक है। तो ये सारी चीज़ों को पुट करके आप क्या कर सकते हो, बी की वैल्यू को निकाल सकते हो। तो यहाँ पे ठीक है, इसमें फिर ये गिवन है आपको, applying Fleming left hand rule we find that upward force F, ठीक है। तो इस पे जो अपवर्ड फोर्स एफ लग रहा है मैग्नेटिक फील्ड की वजह से, जो कि आपका बी आई एल है, mid air suspension, this must be balance by the force due to gravity. इसका मतलब अगर इस पे मैग्नेटिक फील्ड की वजह से कोई भी फोर्स अगर अपवर्ड डायरेक्शन में लग रहा है तो वो तभी बैलेंस हो सकता है जब उसका वेट जो है एम जी वो उसको बैलेंस करे। इसका मतलब एम जी की वैल्यू जो है वो बी आई एल के बराबर होगी और बी की वैल्यू जो है वो M G by I L के बराबर होगी।
तो मास यहाँ पे आपका ग्राम में गिवन है तो इसको पहले आप किसमें चेंज करोगे? इसको आप किलोग्राम में चेंज करोगे। तो मास की वैल्यू आपकी 200 ग्राम है तो इसको आप किलोग्राम में चेंज करोगे। जी की वैल्यू जो है आपको 9.8 गिवन है, आई की वैल्यू 4 एम्पियर है और लेंथ की वैल्यू आपकी 1.5 है। तो ये सारी वैल्यूज पुट करके, ठीक है, तो ये आ जाएगा आपका 0.325 टेस्ला। तो यानी कि जो मैग्नेटिक फील्ड की वैल्यू आएगी वो आएगी आपकी 0.325 टेस्ला। तो ये वाला जो एग्जांपल है ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट एग्जांपल है। तो पहले केस में तो इस वाले टॉपिक में हमने देखा कि कैसे जो है आप जो मैग्नेटिक फोर्स है उसकी डायरेक्शन को फाइंड आउट कर सकते हो। तो इसमें हमने देखा कि राइट हैंड पाम रूल का इस्तेमाल करके या फिर फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल का इस्तेमाल करके हम करंट की डायरेक्ट फोर्स की डायरेक्शन को फाइंड आउट कर सकते हैं। फिर हमने ये एग्जाम्पल देखा कि कोई भी जो वायर है वो आपकी सोलिनॉइड के अंदर परपेंडिकुलर डायरेक्शन में रखी है तो मैग्नेटिक फील्ड उस पर कितना फोर्स लगाएगी, eight point one into ten is to power minus two newton. और ये वाला एग्जाम्पल जो है ये भी आपका बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है, ठीक है, कि कोई भी जो वायर है वो आपकी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर सस्पेंडेड है तो इसका मतलब कितना मैग्नेटिक फील्ड आपने लगाया है, तो इसका मतलब जो मैग्नेटिक फील्ड का फोर्स है वो उसके वेट के द्वारा बैलेंस हो रहा है, क्योंकि ना तो वो वायर आपके ऊपर जा रही है, इसका मतलब उस पर दो फोर्स लग रहे हैं, एक उस पर मैग्नेटिक फील्ड की वजह से ऊपर लग रहा है और उसको कौन बैलेंस कर रहा है, उसका वेट वाला फोर्स जो है उसको बैलेंस कर रहा है। तो यहाँ से दोनों को इक्वल करके हम बी की वैल्यू को फाइंड आउट कर सकते हैं और बी की वैल्यू हमने निकाली वो किसके बराबर आएगी, zero point three two five tesla के बराबर आएगी। इसका नेक्स्ट है ये वाला टॉपिक जो है ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, force between two parallel current carrying conductors. ये वाला जो टॉपिक है ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, ये हमेशा आपका बोर्ड के एग्ज़ाम में आता है। पिछली बार भी ये आपका बोर्ड के पेपर में आया था। बोर्ड के एग्ज़ाम्स में ये क्वेश्चन हमेशा आपका फाइव मार्क्स का आता है, force between two parallel current carrying conductors. तो ये टॉपिक आपका बहुत इंपॉर्टेंट है, इसको बहुत ध्यान से आपको देखना है। It always comes in five marks, ठीक है। तो इसमें हमें क्या निकालना है, force between two parallel current carrying conductors, कि कोई भी आपके दो पैरेलल, दो पैरेलल हैं आपके करंट कैरिंग कंडक्टर्स हैं, ठीक है। तो इसको, तो इसमें आपको क्या गिवन है कि आपके पास दो क्या गिवन है, दो करंट कैरिंग कंडक्टर्स गिवन है और वो दोनों कैसे हैं आपके पैरेलल हैं। उनके बीच में भी क्या लगता है, एक फोर्स लगता है, वो फोर्स हमें निकालना है।
इसका मतलब कि यहाँ पे मान लो आपका एक करंट कैरिंग कंडक्टर है जिसमें करंट आपका फ्लो कर रहा है और इसी के पास अगर आप एक दूसरा करंट कैरिंग कंडक्टर रख दो जिसमें से आपका करंट फ्लो कर रहा है, अगर हम दोनों को पास पास रख देते हैं तो दोनों क्या कर सकते हैं, इनके बीच में क्या लगता है, एक फोर्स होता है। वो फोर्स जो है वो अट्रैक्शन का भी हो सकता है और वो फोर्स जो है वो आपका रिपल्शन का भी हो सकता है। ठीक है, तो इस टॉपिक को हमें ध्यान से देखना है। तो इसमें हमें क्या निकालना है कि कोई भी आपके दो पैरेलल, कोई भी आपके दो पैरेलल करंट कैरिंग कंडक्टर्स हैं, ठीक है, तो इनके बीच में फोर्स ऑफ अट्रैक्शन भी हो सकता है, यानी कि ये दोनों एक दूसरे को अट्रैक्ट भी कर सकती हैं और ये एक दूसरे को रिपेल भी कर सकती हैं, यानी कि इनके बीच में एक फोर्स होता है, उस फोर्स को हमें फाइंड आउट करना है। जैसे कि अगर हम दोनों मैग्नेट यहाँ पे रख दें कि यहाँ पे एक मैग्नेट है, ठीक है, और यहाँ पे मान लो यहाँ पे भी आपका एक दूसरा मैग्नेट है, तो अगर हम दोनों मैग्नेट को पास पास रखते हैं तो ये एक दूसरे को क्या करती हैं, ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करती हैं, ठीक है। तो इसी तरीके से तो जैसे दो मैग्नेट को अगर हम पास पास रखते हैं, ये दोनों मैग्नेट एक दूसरे को अट्रैक्ट करती हैं, ठीक है। तो ऐसे ही अगर हम दो करंट कैरिंग वायर्स को रखें, दो करंट कैरिंग कंडक्टर्स को रखें, तो दोनों में जो करंट फ्लो कर रहा है तो इनके बीच में भी क्या होता है, इनके बीच में भी आपका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है। तो ये भी एक दूसरे को क्या करती हैं, अट्रैक्ट करती हैं। तो इसमें, इस वाले टॉपिक में हम देखेंगे कि अगर करंट आपका सेम डायरेक्शन में है, दोनों वायर में अगर करंट आपका सेम डायरेक्शन में है तो दोनों वायर्स जो है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करती हैं। दोनों वायर में करंट जो है वो सेम डायरेक्शन में है तो दोनों वायर जो है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करती हैं। और अगर दोनों वायर में करंट अपोजिट डायरेक्शन में है, यानी कि एक में जो करंट है वो अपवर्ड है और दूसरे में जो करंट है वो डाउनवर्ड है, तो ये एक दूसरे को रिपेल करती हैं। तो ये हमें प्रूफ करना है इसमें, ठीक है, कि अगर आपके दो करंट कैरिंग कंडक्टर्स हैं और करंट दोनों में सेम डायरेक्शन में है तो वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगी, और अगर दोनों में करंट आपका अपोजिट डायरेक्शन में है तो वो एक दूसरे को रिपेल करेंगी। तो ये जो टॉपिक है ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट है। This topic is very important. Force between, इसमें हमें फोर्स निकालना है दो पैरेलल, इसमें हमें फोर्स निकालना है दो पैरेलल करंट कैरिंग कंडक्टर्स के बीच में। फोर्स निकालना है हमें दो करंट, दो पैरेलल करंट कैरिंग कंडक्टर्स के बीच में। तो जैसे दो मैग्नेट्स के बीच में आपका फोर्स ऑफ अट्रैक्शन होता है, ऐसे ही ऐसी दो वायर्स या ऐसे दो कंडक्टर जिनमें आपका करंट फ्लो कर रहा है वो भी एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। तो अगर जो करंट आपका सेम डायरेक्शन में होगा तो ये अट्रैक्ट करते हैं, और अगर करंट आपका अपोजिट डायरेक्शन में होगा तो ये रिपेल करते हैं। तो ये हम इसमें प्रूफ करेंगे कि इनके बीच का जो force है वो हमें निकालना है। To find the force on a current carrying conductor due to a second current carrying conductor, first find the magnetic field due to second wire at the site of first wire, then find the force on the first wire due to that field. ठीक है, तो यहाँ पे हम क्या करेंगे कि कोई भी इसमें यहाँ पे आपकी दो वायर्स गिवन है, तो ये हमारे पास डायग्राम है। तो यहाँ पे हमारे पास ये डायग्राम गिवन है, तो इसमें क्या गिवन है, let us consider A one B one and A two B two are two infinitely long straight conductor. ठीक है, तो यहाँ पे जो आपका ए वन बी वन है, ये वाला जो आपका ए वन बी वन है और दूसरा जो कंडक्टर है वो आपका ए टू बी टू है। तो दोनों जो हैं वो इनफाइनाइट लॉन्ग स्ट्रेट कंडक्टर हैं। कौन से कंडक्टर हमने लिए हैं? इनफाइनाइट लॉन्ग स्ट्रेट कंडक्टर। ठीक है, हमने दो कंडक्टर लिए हैं। पहला कंडक्टर है आपका ए वन बी वन, ये वाला, और दूसरा कंडक्टर है आपका ए टू बी टू, ये वाला। यानी कि ये जो दोनों कंडक्टर हैं ये आपके इनफाइनाइट लंबे हैं, इनफाइनाइटली लॉन्ग है, स्ट्रेट कंडक्टर्स हैं। तो ये आपके इनफाइनाइट हैं, infinite, infinitely long straight conductors हैं। ए वन ए टू पहला conductor A one A one B one है और पहला कंडक्टर आपका ए वन बी वन है और दूसरा कंडक्टर जो है वो आपका ए टू बी टू है। तो ये आपके इनफाइनाइटली लॉन्ग स्ट्रेट कंडक्टर्स हैं और दोनों में जो करंट फ्लो कर रहा है, ठीक है, तो पहले कंडक्टर में जो करंट फ्लो कर रहा है वो आपका I one है, तो पहले वाले कंडक्टर का जो करंट है वो I one है और दूसरे वाले कंडक्टर में जो करंट फ्लो कर रहा है वो आपका आई टू करंट फ्लो कर रहा है। And they are R distance apart, और उनके बीच का जो डिस्टेंस है वो कितना है, आर डिस्टेंस उनके बीच का है। ठीक है, तो यहाँ पे फिर आपको इस तरीके से गिवन है कि ये जो पहला इनफाइनाइटली लॉन्ग स्ट्रेट कंडक्टर है, इनफाइनाइटली लॉन्ग है ये, इनफाइनाइटली लॉन्ग, तो ये आपका ए वन बी वन है और इसमें जो करंट है वो आपका I one current है। दूसरा इनफाइनाइटली लॉन्ग स्ट्रेट कंडक्टर जो आपने लिया है वो है आपका ए टू बी टू और इसमें जो करंट है वो है आपका आई टू। तो दोनों करंट जो है वो आपके सेम डायरेक्शन में है, दोनों करंट जो है वो आपके सेम डायरेक्शन में है और दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो कितना गिवन है यहाँ पे, आर डिस्टेंस है। तो अब हमें क्या करना है, इन दोनों के बीच में force निकालना है।
ठीक है, magnetic field induction at a point P on the conductor A two B two due to the current I one passing through A one B one is. तो यहाँ पे हम इसको कैसे करने की कोशिश करेंगे, ठीक है, तो यहाँ पे पहले हम ये चूज़ करेंगे कि मान लो ये कोई आपका कंडक्टर है, ठीक है, ए वन बी वन आपका कंडक्टर है और इसमें जो करंट है वो आपका I one flow कर रहा है और इसके पास में यहाँ पे आपका एक आई टू जो आ, एक कंडक्टर आपका रखा हुआ है आई टू, दोनों की लेंथ जो इसमें फिर हम क्या करेंगे, इसमें हम पहले मानेंगे कि जो ये करंट कैरिंग कंडक्टर है, पहले वाला जो कंडक्टर है ये मैग्नेटिक फील्ड लगाएगा। पहले वाला जो कंडक्टर है, ठीक है, हमें पता है कि जो आपका स्ट्रेट कंडक्टर होता है इसके चारों तरफ जो मैग्नेटिक फील्ड होती है वो कंसेंट्रिक सर्कल्स होते हैं। तो जो पहले वाला कंडक्टर है वो दूसरे वाले, पहले वाला कंडक्टर जो है वो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस करेगा, ठीक है। तो पहले वाला जो कंडक्टर है वो मैग्नेटिक फील्ड बी प्रोड्यूस करेगा और उसकी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर हमने एक दूसरा कंडक्टर रखा है जिसमें करंट फ्लो कर रहा है आपका आई टू। तो इस कॉन्सेप्ट को मैं दोबारा बताती हूँ, ठीक है, कि जो पहला कंडक्टर है आपका, जो इनफाइनाइटली लॉन्ग स्ट्रेट कंडक्टर है, तो उसमें अगर करंट आपका अपवर्ड डायरेक्शन में होता है तो हमें पता है कि उसकी जो मैग्नेटिक फील्ड होती है उसको हम कैसे दिखाते हैं, कंसेंट्रिक सर्कल से। तो जो पहले वाला कंडक्टर है, ठीक है, तो पहले वाला कंडक्टर जो है वो मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस कर रहा है, मैं पहले वाला कंडक्टर मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर रहा है। फिर पहले वाले कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड में हमने किसको रख दिया, हमने दूसरे कंडक्टर को रखा है। पहले वाले कंडक्टर की जो मैग्नेटिक फील्ड बी है उसके अंदर हमने दूसरे कंडक्टर को रखा है, ठीक है। और दूसरे कंडक्टर में जो करंट है वो आपका आई टू है और पहले कंडक्टर में जो करंट है वो आपका I one है, ठीक है। तो हमने क्या किया कि जो पहला कंडक्टर है जिसमें I one current आपका फ्लो कर रहा है तो उसके चारों तरफ की जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो कैसी है, वो आपकी कंसेंट्रिक सर्कल्स है। तो पहला कंडक्टर जो है वो मैग्नेटिक फील्ड प्रोड्यूस कर रहा है और उसकी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर हमने ये दूसरा कंडक्टर रखा है जिसमें कि करंट आपका आई टू फ्लो कर रहा है। तो यानी कि अभी हमने देखा ऊपर वाले टॉपिक में कि अगर हम किसी भी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर कंडक्टर को रखते हैं तो मैग्नेटिक फील्ड उस पर फोर्स लगाती है, कौन कितना फोर्स लगाती है, B I L sine theta का फोर्स लगाती है, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा, तो अब हमने देखा इसमें हम देखेंगे कि जैसे ही पहला, पहले कंडक्टर, ये जो पहला कंडक्टर है इसकी मैग्नेटिक फील्ड में अगर हम दूसरा कंडक्टर रखें, ठीक है, दूसरा कंडक्टर रखें तो पहले कंडक्टर की जो मैग्नेटिक फील्ड है दूसरे कंडक्टर पे एक फोर्स लगाती है। तो ये पॉइंट आपको समझ में आ गया होगा। तो पहली जो पहला कंडक्टर है वो मैग्नेटिक फील्ड, उसकी मैग्नेटिक फील्ड के अंदर पहले कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड के अंदर जब हम दूसरे कंडक्टर को रखेंगे तो उस मैग्नेटिक फील्ड के द्वारा इस पर एक फोर्स लगेगा, तो वो फोर्स अब हम निकालेंगे। ठीक है, तो पहले हम पहले कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड निकाल लेते हैं। तो पहले कंडक्टर की जो मैग्नेटिक फील्ड होगी उसको हम किससे लिख लेते हैं, बी वन से। तो जो इनफाइनाइटली, ये आपको याद करना पड़ेगा, इसका एक्सप्रेशन जो हम पीछे वाले वीडियो में करेंगे कि पहले जो infinitely long straight wire conductor होता है उसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड होती है उसको हम कैसे लिखते हैं, mu naught upon four pi two I one upon R. ठीक है, तो इसकी वजह से जो आपका मैग्नेटिक फील्ड होगा वो ये होगा। ये किसकी वजह से है, ये जो हमने इनफाइनाइटली, इनफाइनाइटली लॉन्ग कंडक्टर लिया है, ये हमने जो इनफाइनाइटली लॉन्ग कंडक्टर लिया है ए वन बी वन, ये ए वन बी वन का मैग्नेटिक फील्ड है कि ए वन बी वन का मैग्नेटिक फील्ड कितना होगा। तो ये ए वन बी वन का मैग्नेटिक फील्ड है mu zero upon four pi two I one by R, क्योंकि पहले कंडक्टर में कितना करंट फ्लो कर रहा है, I one current flow कर रहा है, तो उसकी वजह से जो मैग्नेटिक फील्ड होगी वो ये होगी। ये फॉर्मूला आपको याद करना है, इसको हम डिराइव करेंगे अभी नेक्स्ट वीडियो में। ठीक है, तो पहले कंडक्टर की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो ये है। अब इस मैग्नेटिक फील्ड में हमने दूसरे कंडक्टर को रखा है, ये वाला जो कंडक्टर है आपका ए टू बी टू, ठीक है, तो इस मैग-, मैग्नेटिक फील्ड में हमने दूसरे conductor A two B two को रखा है, तो ये मैग्नेटिक फील्ड दूसरे कंडक्टर पे क्या करेगी, एक फोर्स लगाएगी। ठीक है, तो वो फोर्स कितना होगा, तो वो जो फोर्स होगा एफ, अभी हमने देखा वो फोर्स किसके बराबर होगा, F is equal to B I L के बराबर होगा, F is equal to B I L. ठीक है, तो ये जो फोर्स होगा इसको हम ऐसे भी लिख सकते हैं, force on second conductor due to first conductor. तो ये फोर्स किस पे लग रहा है, जो हमने F is equal to B I L लिखा है, ये फोर्स आपका सेकंड कंडक्टर पे लग रहा है due to first conductor. Force on the second conductor due to first conductor, यानी कि फर्स्ट कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड सेकंड कंडक्टर पे जो फोर्स लगा रही है उसको हमने क्या लिखा है, तो ये हो गया। इसको हम अगर लिखें, लिखें F is equal to B I L, ठीक है, तो इसको हम लिखेंगे force on the second conductor due to first conductor, यानी कि सेकंड कंडक्टर पे पहले कंडक्टर की वजह से जो फोर्स लगेगा उसको हम एफ टू वन लिखेंगे। ठीक है, और बी जो होगी, ये बी किसकी वजह से होगी, ये जो पहले कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड है उसकी वजह से होगी। तो अभी हमने लिखा कि जो आपके पहले कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड है उसको हमने अभी लिखा mu zero upon four pi two I one upon R. ठीक है, और आई अब यहाँ पे हम कौन सा लेंगे, अब हम ये किसमें देख रहे हैं? Force on the second conductor due to first conductor. तो यहाँ पे ये जो करंट है, ये कौन सा करंट है? ये करंट है सेकंड कंडक्टर में कितना करंट आपका फ्लो कर रहा है सेकंड कंडक्टर में। तो सेकंड कंडक्टर में कितना करंट आपका फ्लो कर रहा है? आई टू करंट फ्लो कर रहा है। तो यहाँ पे आई की जगह क्या हो जाएगा आपका? आई टू, और एल की जगह हो जाएगा यहाँ पे एल। ठीक है, तो यहाँ पे हमने देखा, यहाँ पे हमने देखा कि जो पहला कंडक्टर है वो अपनी मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस कर रहा है। ठीक है, तो फिर हमने देखा कि ये कितनी मैग्नेटिक फील्ड को प्रोड्यूस कर रहा है। इसकी मैग्नेटिक फील्ड हमने लिख ली, इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो ये है mu zero upon four pi two I one by R. ठीक है, फिर हमने देखा कि इसकी मैग्नेटिक फील्ड में यहाँ पे हम एक कंडक्टर को रख देते हैं और किसी भी पॉइंट पी पे हमें क्या करना है, मैग्नेटिक फील्ड निकालनी है। तो दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो आपका आर है। ठीक है, तो अब इस पॉइंट पे हमें निकालना है कि जो सेकंड कंडक्टर है उस पर कितना फोर्स लग रहा है। तो उसके लिए हम क्या फॉर्मूला लगाते हैं, बी आई एल का फॉर्मूला लगाते हैं। तो बी कितनी हो गई, ये हो गई आपकी मैग्नेटिक फील्ड जो है ये हो गई आपकी mu zero upon four pi two I one upon R. और आई कौन सा होगा, ये है सेकंड कंडक्टर का करंट। तो सेकंड कंडक्टर का जो करंट है वो आपका आई टू है और ये हो जाएगा आपका एल। तो ये जो इम्पोर्टेंट है इसमें, ठीक है। तो यहाँ पे हमने क्या किया कि यहाँ पे अगर आपके पास कोई भी कंडक्टर था, ठीक है, उसकी मैग्नेटिक फील्ड जो है यहाँ पे आपने इस पॉइंट पी पे, इस पॉइंट पी पे आपको इसकी मैग्नेटिक फील्ड है, यानी कि पहली वायर की जो मैग्नेटिक फील्ड है उसके अंदर आपने एक कंडक्टर रखा हुआ है, ए टू बी टू वाला कंडक्टर, उसके अंदर जो है आपने A to B two conductor रखा हुआ है और यहाँ से वो कितने डिस्टेंस पे है, यहाँ से वो आपका आर डिस्टेंस पे है। ठीक है, तो अगर हम यहाँ पे मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन देखें तो जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी वो आपकी इनवर्ड होगी। ठीक है, तो अभी हम देख रहे हैं यहाँ पे इसको हमें पता है कि इसमें जो करंट है वो अपवर्ड डायरेक्शन में है और दूसरा जो कंडक्टर है उसमें हमने ऐसे रखा हुआ है। तो यानी कि पहले की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो इस पे यहाँ पे ऐसे टच कर रही है इसको, तो यानी कि इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड होगी, यानी कि इसकी जो मैग्नेटिक फील्ड है वो बी वन इसकी मैग्नेटिक फील्ड है। ठीक है, यहाँ पे कौन सी मैग्नेटिक फील्ड आ रही है, बी वन, क्योंकि पहले वाले कंडक्टर में जो करंट है वो आपका I one है और पहले वाले कंडक्टर की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो आपकी बी वन है।
तो पहले वाले कंडक्टर की जो मैग्नेटिक फील्ड है वो बी वन है, उसका जो करंट है I one है। तो जैसे इस पॉइंट पी पे जो मैग्नेटिक फील्ड की डायरेक्शन होगी वो इनवर्ड की तरफ होगी, यानी कि यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड है वो आपकी इनवर्ड है, ठीक है। और यहाँ पे इसमें जो करंट कैरिंग कंडक्टर है उसमें कितना करंट है, आई टू है। तो यानी कि इस पे फोर्स कितना लगेगा, इस पे जो फोर्स लगेगा वो है आपका बी आई एल। तो उस फोर्स को हम क्या लिखेंगे, उस फोर्स को हम लिखेंगे कि force on the second conductor due to first conductor, ठीक है। तो मैग्नेटिक फील्ड कितनी है यहाँ पे, बी वन, और करंट कितना है आई टू, और लेंथ कितनी हो जाएगी एल, ठीक है। तो ये इसमें ध्यान से देखना आपको कि यहाँ पे जो force on the second conductor due to first conductor है, यानी सेकंड कंडक्टर पे फर्स्ट कंडक्टर की वजह से जितना फोर्स लगेगा वो कितना है आपका एफ टू वन, और वो किसके बराबर होगा, क्योंकि सेकंड कंडक्टर पे जो मैग्नेटिक फील्ड लग रही है वो इनवर्ड लग रही है, वो बी वन मैग्नेटिक फील्ड लग रही है, ठीक है। और करंट कितना होगा आई टू, जो सेकंड कंडक्टर का करंट होगा, और लेंथ होगी ये एल, ठीक है। तो अब हमें ये हमने फोर्स का मैग्नीट्यूड तो देख लिया कि जो फोर्स का मैग्नीट्यूड आएगा वो कितना आएगा, B one I two L. तो एफ टू वन की वैल्यू तो हमने निकाल ली कि जो एफ टू वन की वैल्यू आएगी वो किसके बराबर आएगी, बी वन आई टू और एल के बराबर आएगी। अब हमें इसकी डायरेक्शन देखनी है कि इसकी जो डायरेक्शन होगी वो कहाँ पे होगी। तो इस पॉइंट पी पे हमें देखना है, यहाँ पे, यहाँ पे हम Fleming left hand rule use करेंगे इस पॉइंट पी पे। तो यहाँ पे जो मैग्नेटिक फील्ड है ये आपकी इनवर्ड है, ठीक है, और जो करंट है ये आपका अपवर्ड डायरेक्शन में है। तो यहाँ पे आप फ्लेमिंग लेफ्ट हैंड रूल लगा के देखो, ठीक है, कि जो आपकी मैग्नेटिक फील्ड है, कि यानी कि जो आपकी फर्स्ट फिंगर है वो आपकी मैग्नेटिक फील्ड होगी। फर्स्ट फिंगर जो है वो आपकी फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल लगाएंगे तो फर्स्ट फिंगर जो है वो आपकी मैग्नेटिक फील्ड है और सेकंड फिंगर जो है वो आपकी करंट है। तो जो करंट वाली फिंगर को अगर आप अपवर्ड डायरेक्शन में बनाओगे, ठीक है, और करंट वाली को आप अपवर्ड डायरेक्शन में, मैग्नेटिक फील्ड को इनवर्ड डायरेक्शन में, तो जो फोर्स होगा वो आपका लेफ्ट साइड आएगा यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे हमने देखा कि ये पहले कंडक्टर, ये सेकंड कंडक्टर है, तो सेकंड कंडक्टर पे ये जो मैग्नेटिक फील्ड है ये कहाँ पे जा रही है, ये बी वन वाली मैग्नेटिक फील्ड अंदर की तरफ जा रही है, और ये जो करंट है ये आई टू ये ऊपर की तरफ जा रहा है। तो यहाँ पे हम फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल लगाएंगे। तो फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल, क्योंकि इसमें मैं अच्छे से आपको अपनी फिंगर्स के द्वारा नहीं बता सकती, तो अपनी फिंगर्स के द्वारा तो ये तीनों म्यूचुअली परपेंडिकुलर होंगी। तो मैग्नेटिक फील्ड जो है इनवर्ड है, करंट जो है ये अपवर्ड है, तो जो फोर्स होगा वो आपका इस डायरेक्शन में होगा। तो एफ टू वन जो होगा force on the second conductor due to first conductor जो वो होगा आपका इनवर्ड डायरेक्शन में होगा, यहाँ पे फोर्स की वैल्यू जो होगी, ठीक है।
तो यहाँ पे मैंने बहुत सिंपल तरीके से आपको एक्सप्लेन करने की कोशिश की है कि पहले वाला कंडक्टर जो है वो magnetic field B one produce कर रहा है तो उस बी वन मैग्नेटिक फ़ील्ड में ये वाली जो बी वन मैग्नेटिक फ़ील्ड है, ये आपकी इनवर्ड डायरेक्शन में होगी। करंट जो है ये आपका अपवर्ड डायरेक्शन में है तो जो फोर्स होगा इन दोनों के परपेंडिकुलर होगा और वो आपका लेफ़्ट साइड में होगा। फ्लेमिंग लेफ़्ट हैंड रूल का इस्तेमाल आपको यहाँ पे करना है। ठीक है तो यहाँ पे हमने निकाल लिया कि जो फोर्स की वैल्यू है एफ़ टू वन ठीक है, उसका मैग्नीट्यूड हमने कितना निकाला? मैग्नेटिक फ़ील्ड जो है वो फ़र्स्ट वाले कंडक्टर की है, करंट जो है ये सेकंड वाले कंडक्टर का है और लेंथ भी जो है ये सेकंड वाले कंडक्टर की है। तो बी वन की वैल्यू यहाँ पे पुट कर दो, mu zero upon four pi two I one by R और दूसरा हो गया यहाँ पे आई टू इंटू एल। तो यहाँ पे हमने निकाल ली कि जो आपका सेकंड कंडक्टर पे फ़र्स्ट कंडक्टर के द्वारा जो फोर्स लग रहा है वो ये लग रहा है mu zero upon four pi two I one I two upon R into L. ठीक है? तो यहाँ पे हमने निकाल लिया, इतना पोर्शन हमने कर लिया यहाँ पे कि यहाँ पे हमने ये वाला पोर्शन कर लिया है, ठीक है, कि इस वाले कि पहली कंडक्टर जो है दूसरी कंडक्टर पे एक फोर्स लगा रही है, यानी कि पहले वाला जो कंडक्टर है दूसरे कंडक्टर पे एक फोर्स लगा रहा है तो ये पहला कंडक्टर है तो पहला कंडक्टर जो है दूसरे कंडक्टर पे एक फोर्स लगा रहा है और वो फोर्स की डायरेक्शन कहाँ पे है, लेफ़्ट साइड में है, ठीक है। तो पहला कंडक्टर कौन सा था आपका, ए वन बी वन, ये फ़र्स्ट कंडक्टर है और ये सेकंड कंडक्टर है। तो पहला कंडक्टर जो है सेकंड कंडक्टर पे एक फोर्स लगा रहा है और वो आपका लेफ़्ट साइड में है। तो ये हमने फ्लेमिंग लेफ़्ट हैंड रूल से अभी निकाला है। अब हम क्या करेंगे, अब हम देखेंगे इसका सेम हम करेंगे कि अब हम देखेंगे कि सेकंड कंडक्टर जो है फ़र्स्ट कंडक्टर पे फोर्स लगाएगा। अब हम इसका अपोजिट करेंगे। पहले हमने देखा कि पहला कंडक्टर जो है वो मैग्नेटिक फ़ील्ड प्रोड्यूस कर रहा है और उसकी मैग्नेटिक फ़ील्ड में हमने सेकंड कंडक्टर को रखा है। अब हम उल्टा करेंगे। अब हम क्या सपोज करेंगे कि जो सेकंड कंडक्टर है आपका, कि जो आपका सेकंड कंडक्टर है वो आपका मैग्नेटिक फ़ील्ड प्रोड्यूस कर रहा है, सेकंड कंडक्टर आपका मैग्नेटिक फ़ील्ड प्रोड्यूस कर रहा है और उसकी मैग्नेटिक फ़ील्ड में आपने पहले कंडक्टर को रखा है और उस पॉइंट पी पे हमें निकालना है कि पॉइंट पी के बीच का इनका जो डिस्टेंस है वो है आपका आर। अब सेम वही हमें करना है जो हमने पहले किया है कि जो फर्स्ट कंडक्टर सेकंड कंडक्टर पे कितना फोर्स लगाएगा। अब हमें क्या निकालना है, अब हमें निकालना है कि सेकंड कंडक्टर फर्स्ट कंडक्टर पे कितना फोर्स लगाएगा और उसकी डायरेक्शन हमें निकालनी है। सेम वही काम हमें करना है, ठीक है। तो यहाँ पे अगर हम देखें तो अब हमें क्या करना है कि ये जो सेकंड कंडक्टर है, हमने माना कि ये जो आपका सेकंड कंडक्टर है, इसमें भी करंट क्या है, आपका अपवर्ड डायरेक्शन में है। तो इसकी जो मैग्नेटिक फ़ील्ड होगी वो एंटी क्लॉकवाइज होगी, ठीक है? तो इसकी जो मैग्नेटिक फ़ील्ड है वो आपकी एंटी क्लॉकवाइज होगी, इस डायरेक्शन में जो है आपकी मैग्नेटिक फ़ील्ड होगी। अगर करंट अपवर्ड डायरेक्शन में जाता है तो इसमें हम राइट हैंड थंब रूल का इस्तेमाल भी कर सकते हैं कि अगर हमारा करंट है वो आपका थंब की डायरेक्शन में है और हमारी जो फिंगर्स कर्ल्स का फिंगर्स का कर्ल होगा वो हमारा मैग्नेटिक फ़ील्ड की डायरेक्शन में होगा, ठीक है? तो यहाँ पे हमने देखा कि सेकंड कंडक्टर है ये, सेकंड कंडक्टर में भी करंट आपका ऊपर की तरफ़ जा रहा है और इसमें करंट कितना है, आई टू करंट है, तो इसकी भी जो मैग्नेटिक फ़ील्ड होगी वो आपकी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करेगी। इसका भी जो मैग्नेटिक फ़ील्ड होगा वो आपका एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में मूव करेगा। और सेकंड कंडक्टर की मैग्नेटिक फ़ील्ड में अब हमने किसको रख दिया है, फ़र्स्ट कंडक्टर को रख दिया है। फ़र्स्ट कंडक्टर को यहाँ पे हमने रख दिया है और इस पॉइंट पी पे अब हमें देखना है, इस पॉइंट पी पे मैग्नेटिक फ़ील्ड कितना फोर्स लगा रही है और यहाँ से लेके यहाँ तक का जो डिस्टेंस है, दोनों कंडक्टर का जो डिस्टेंस है वो आपका आर है, ठीक है। तो अब हम देखेंगे यहाँ पे कि जो मैग्नेटिक फ़ील्ड है वो आपकी ऐसे आ रही है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में और वो इस पॉइंट पे कहाँ पे होगी, ये आउटवर्ड डायरेक्शन में होगी। पॉइंट पी पे जो मैग्नेटिक फ़ील्ड होगी वो आपकी आउटवर्ड डायरेक्शन में होगी। तो ये आपकी मैग्नेटिक फ़ील्ड की डायरेक्शन है। तो this is the B two magnetic field है, ठीक है। तो अब हमने देखा है यहाँ पे कि सेकंड कंडक्टर जो है, सेकंड वाला कंडक्टर जो है वो मैग्नेटिक फ़ील्ड प्रोड्यूस कर रहा है। तो सेकंड वाला कंडक्टर जो है वो मैग्नेटिक फ़ील्ड प्रोड्यूस कर रहा है। तो सेकंड वाले के कंडक्टर में करंट कितना है आपका आई टू और इसकी मैग्नेटिक फ़ील्ड कितनी है बी टू। तो इसके मैग्नेटिक फ़ील्ड की जो वैल्यू सेम वैसी ही होगी, इसके मैग्नेटिक फ़ील्ड की वैल्यू जो होगी सेम वैसे ही बी टू वो किसके बराबर होगी, mu zero upon four pi two. Current हम क्या लेंगे यहाँ पे, सेकंड कंडक्टर की जो मैग्नेटिक फ़ील्ड है आई टू लेंगे, क्योंकि सेकंड कंडक्टर में जो करंट है वो आपका आई टू है। तो यहाँ पे आ जाएगा आपका two I two upon R, क्योंकि हम यहाँ पे क्या ले रहे हैं, सेकंड मैग्नेटिक फ़ील्ड ले रहे हैं, हम यहाँ पे बी टू को ले रहे हैं, B two is the second magnetic field, ठीक है। तो बी टू की वैल्यू जो आएगी that is equal to mu zero upon four pi two I two by R, क्योंकि यहाँ पे हम सेकंड कंडक्टर की मैग्नेटिक फ़ील्ड ले रहे हैं और सेकंड कंडक्टर में जो आपका करंट है वो आपका आई टू है, बी टू के लिए जो करंट है वो आपका आई टू है। तो यानी कि सेकंड कंडक्टर जो है आपकी मैग्नेटिक फ़ील्ड प्रोड्यूस कर रहा है बी टू और उसका फॉर्मूला हमने लिख लिया यहाँ पे, ठीक है। तो अब हमने देखा कि जो ये सेकंड कंडक्टर आपका magnetic field B two produce कर रहा है यहाँ पे, इसके यहाँ पे हमने क्या रख दिया, फर्स्ट कंडक्टर रख दिया। तो ये वाला जो था ये आपका सेकंड कंडक्टर है और ये वाला जो है ये आपका फर्स्ट कंडक्टर है यहाँ पे।
ठीक है? तो इस पॉइंट पी पे हमें देखना है। तो अभी हमने देखा क्योंकि क्योंकि मैग्नेटिक फ़ील्ड है, ये आपकी एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन है तो जैसे ही ये पॉइंट पी पे एंटर करेगी तो ये आपकी आउटवर्ड डायरेक्शन में होगी। तो जो बी टू की डायरेक्शन है, ये आपकी आउटवर्ड डायरेक्शन में है। यहाँ पे पॉइंट पी पे हमें देखना है और इनके बीच का जो डिस्टेंस है, ये आपका आर डिस्टेंस है। ठीक है? तो पॉइंट पी पे जो सेकंड कंडक्टर की मैग्नेटिक फ़ील्ड है बी टू सेकंड कंडक्टर की मैग्नेटिक फ़ील्ड है, ठीक है? पी अब हमने सेकंड कंडक्टर की मैग्नेटिक फ़ील्ड में किसको रखा है? फ़र्स्ट कंडक्टर को रखा है। सेकंड कंडक्टर की मैग्नेटिक फ़ील्ड में हमने किसको रखा है? फ़र्स्ट कंडक्टर को रखा है। तो सेकंड कंडक्टर की जो मैग्नेटिक फ़ील्ड है बी टू सेकंड कंडक्टर की जो मैग्नेटिक फ़ील्ड है बी टू वो फ़र्स्ट कंडक्टर पे फोर्स लगाएगी और फ़र्स्ट कंडक्टर में करंट कितना है आपका? I one. तो कितना फोर्स होगा? फोर्स बराबर बी आई एल, ठीक है? तो फोर्स किसके बराबर होगा आपका? फोर्स को हम इसको क्या लिखेंगे? Force is equal to B I L. अब ये कौन सा फोर्स है? Force on the first conductor due to second conductor. ये कौन सा फोर्स है? Force on the first conductor due to second conductor, यानी कि फ़र्स्ट कंडक्टर पे सेकंड कंडक्टर की वजह से जो फोर्स लगेगा ये वो है, इज इक्वल टू. अब मैग्नेटिक फ़ील्ड कौन सा है सेकंड कंडक्टर का? तो मैग्नेटिक फ़ील्ड जो है सेकंड कंडक्टर का है, इसको हमने लिख लिया बी टू। और फ़र्स्ट कंडक्टर में कितना करंट फ्लो कर रहा है? फ़र्स्ट कंडक्टर में जो है वो आपका I one current flow कर रहा है और लेंथ है इसकी एल। तो यहाँ पे हमने देखा कि जो आपका फोर्स है करंट कंडक्टर पे वो कितना लग रहा है आपका बी आई एल. तो यहाँ पे हम निकाल रहे हैं force on the first conductor due to second conductor, ठीक है। तो ये किसके बराबर होगा आपका बी टू, यानी कि सेकंड कंडक्टर की जो है मैग्नेटिक फ़ील्ड आएगी और जो I one है वो आपका फ़र्स्ट कंडक्टर का आएगा और एल जो है वो आपकी एल आएगी। तो यहाँ पे अगर हम एफ वन टू की वैल्यू लिखें, एफ वन टू वो किसके बराबर है आपका magnetic field of second conductor current in first conductor into L. तो बी टू की वैल्यू अभी हमने निकाली mu zero upon four pi, ठीक है, उसको हमने लिखा two I two upon R, ये हमारी बी टू की वैल्यू है जो भी हमने लिखी थी, और इस वालों को हम एज it is लिख लेंगे तो ये हो जाएगा आपका I one into L. तो यहाँ पे एफ वन टू इसकी भी वैल्यू क्या आई है, तो हमने देखा कि यहाँ पे दोनों की वैल्यू आपकी सेम आई है। यही वैल्यू हमारी किसकी आई थी, यही वैल्यू हमारी एफ टू वन की आई थी, और सेम यही वैल्यू हमारी किसकी आई है, एफ वन टू की आई है। तो यानी कि दोनों की वैल्यू जो आएगी वो सेम आएगी। क्या वैल्यू आएगी, mu zero upon four pi two I one I two by R into L. तो दोनों में जो फोर्स की वैल्यू है वो सेम है।
ठीक है? तो सेकंड कंडक्टर पे फ़र्स्ट की वजह से जो फोर्स लग रहा है या फ़र्स्ट कंडक्टर पे सेकंड की वजह से जो फोर्स लग रहा है, दोनों की वैल्यू जो है वो सेम वैल्यू है। अब हमें डायरेक्शन देखनी है, ठीक है? अब हमें क्या देखनी है? डायरेक्शन देखनी है, यानी कि ये जो आपका सेकंड कंडक्टर है, ये आपका magnetic field anti clockwise direction में फ्लो करा रहा है और यहाँ पे आपने इसको क्या रखा है? ये आपने सेकंड कंडक्टर जो है, ये आपका मैग्नेटिक फ़ील्ड प्रोड्यूस कर रहा है एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में और इन दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो आर है, ठीक है? इस पॉइंट पी पे हमें देखना है। तो जैसे ये मैग्नेटिक फ़ील्ड आपकी पॉइंट पी में एंटर करती है तो ये आपकी आउटवर्ड हो जाती है। तो यहाँ पे ये जो मैग्नेटिक फ़ील्ड है, ये कौन सी है? ये आपकी बी टू मैग्नेटिक फ़ील्ड है पॉइंट पी पे, ठीक है? तो पॉइंट पी पे जो मैग्नेटिक फ़ील्ड है, ये आपकी आउटवर्ड डायरेक्शन में है और यहाँ पे फ़र्स्ट कंडक्टर में जो करंट है वो आपका कौन सा है? I one, ठीक है? तो यहाँ पे भी आप फ्लेमिंग का लेफ़्ट हैंड रूल यूज़ करो। करंट जो है, यानी कि जो आपकी सेकंड फिंगर है वो आपकी अपवर्ड डायरेक्शन में होनी चाहिए और जो मैग्नेटिक फ़ील्ड है वो आपकी आउटवर्ड डायरेक्शन में होनी चाहिए। तो यहाँ पे जो आपका करंट आए, यहाँ पे जो आपका फोर्स आएगा वो कहाँ पे आएगा? यहाँ पे आपको फ्लेमिंग मैं अपनी फिंगर से आपको करके नहीं दिखा रही हूँ, जब हम क्लास में जाएँगे तो ये मैं आपको बताऊँगी। तो ये फ्लेमिंग, यहाँ पे मैं भी अपना फ्लेमिंग लेफ़्ट हैंड रूल लगा रही हूँ, तो आप भी अपना यहाँ पे फ्लेमिंग लेफ़्ट हैंड रूल लगाएँगे। तो फिंगर्स को आपको इस तरीके से अरेंज करना है कि जो सेकंड फिंगर है वो आपकी अपवर्ड डायरेक्शन में है, ठीक है? जो आपकी ये करंट वाली फिंगर है ये आपकी अपवर्ड डायरेक्शन में है, ये करंट वाली जो फिंगर है ये आपकी सेकंड फिंगर होती है, और ये मैग्नेटिक फ़ील्ड वाली जो है, जो फर्स्ट फिंगर है ये आपकी आउटवर्ड डायरेक्शन में है। तो यहाँ पे हम देख रहे हैं कि जो फोर्स है वो कहाँ पे लगेगा, वो लेफ़्ट साइड में लगेगा, ठीक है? तो यहाँ पे हमारा जो फोर्स आया है, यहाँ पे हमने देखा कि ये जो था आपका फर्स्ट कंडक्टर है, तो इस पे जो मैग्नेटिक फील्ड है ये आपकी आउटवर्ड डायरेक्शन में है, ये मैग्नेटिक फील्ड आपकी बी टू मैग्नेटिक फील्ड लग रही है, ठीक है? और इसमें जो करंट है ये आपका I one current upward direction में है, तो इस पे जो फोर्स लगेगा ये कौन सा फोर्स है? Force on the first conductor due to second conductor. तो यहाँ पे जो फोर्स है, यहाँ पे हम फ्लेमिंग का लेफ्ट हैंड रूल लगाएँगे, तो फ्लेमिंग के लेफ्ट हैंड रूल से जो फोर्स है वो आपका राइट साइड में लगेगा, ठीक है? तो इस तरीके से हमने देखा कि ये पहला कंडक्टर है, ये दूसरा कंडक्टर है, ठीक है? तो पहला कंडक्टर दूसरे कंडक्टर पे फोर्स लगाता है, पहला कंडक्टर दूसरे कंडक्टर पे कितना फोर्स लगा रहा है, एफ टू वन। तो यहाँ पे हमने देखा कि ये फर्स्ट कंडक्टर है और ये आपका सेकंड कंडक्टर है, ठीक है? This is your first conductor and this is your second conductor.
तो पहले कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड, पहले कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड दूसरे पे एक फोर्स लगाती है, जिसको हमने क्या लिखा, एफ टू वन, यानी कि force on the second conductor due to first conductor, और उसकी जो डायरेक्शन है वो आपकी लेफ्ट हैंड साइड में है। ऐसे ही हमने देखा कि जो सेकंड कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड है वो फर्स्ट कंडक्टर पे फोर्स लगाती है, और उसको हमने कैसे लिखा, एफ वन टू। ठीक है, तो ये क्या है आपका force on the first conductor due to second conductor. तो यहाँ पे फिर हम इसको अगर मैं दोबारा से एक्सप्लेन करूँ तो यहाँ पे ये पहला कंडक्टर है, ये दूसरा कंडक्टर है, ठीक है, तो ये है आपका एफ टू वन और ये है आपका एफ वन टू। तो ये आपका फर्स्ट कंडक्टर है, ये आपका सेकंड कंडक्टर है। ठीक है, तो एफ टू वन क्या है कि force on the second conductor due to one, यानी कि पहले कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड दूसरे पे फोर्स लगा रही है और ये फोर्स आपका लेफ्ट साइड में है। और यहाँ पे है force on first conductor due to second, यानी कि सेकंड कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड, सेकंड कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड फर्स्ट कंडक्टर पे फोर्स लगा रही है और ये आपका राइट साइड में है। तो अभी हमने देखा कि एक फोर्स लेफ्ट साइड में है और एक फोर्स आपका राइट साइड में है, और अभी हमने देखा कि मैग्नीट्यूड वाइज दोनों फोर्स की वैल्यू क्या है, सेम है। दोनों मैग्नी दोनों फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है वो आपका क्या है, सेम है। तो इसका मतलब ये दोनों वायर्स क्या करेंगी, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगी। ठीक है, तो ये दोनों वायर्स क्या करेंगी, एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगी। तो अभी हमने देखा कि जो मैग्नीट्यूड है वो आपका सेम है, जो हमारा एफ वन टू है वो किसके बराबर है, that is equal to F two one, और इसके मैग्नीट्यूड की वैल्यू हमने क्या निकाली, mu zero upon four pi two I one I two upon R into L. ये हमने निकाला कि दोनों का जो मैग्नीट्यूड है वो सेम है और जो दोनों की डायरेक्शन है वो अपोजिट डायरेक्शन है, यानी कि पहले वाले तो दोनों कंडक्टर पे जो है आपका फोर्स लग रहा है, ये फर्स्ट कंडक्टर है, ये सेकंड कंडक्टर है, तो ये आपका एफ टू वन है और ये आपका एफ वन टू है। तो दोनों जो हैं ये फोर्स का जो मैग्नीट्यूड है सेम है और डायरेक्शन अपोजिट है। इसका मतलब तो ऐसे करंट जिनमें कि करंट, ऐसे करंट कैरिंग कंडक्टर जिनमें करंट आपका सेम डायरेक्शन में है, तो ये एक दूसरे को क्या करते हैं, ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। तो यही हमें बताना था यहाँ पे। तो ये जो है एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। ठीक है, इसके बाद इसमें हमें बताना है, तो यहाँ पे यही बताया गया है कि दोनों का जो फोर्स है वो आपका सेम होगा। इसके बाद हमें यहाँ पे बतानी है डेफिनेशन ऑफ एम्पियर। तो ये भी आपका इसी के साथ में कंटिन्यू है, ये ये भी आपसे पूछा जाता है। हेंस डिफाइन, इसी में आपसे पूछा जाता है, hence define definition of ampere. Definition of ampere को आपको डिफाइन करना है। तो यहाँ पे हमने देखा कि अगर आपके पास दो करंट है, करंट कैरिंग कंडक्टर है, तो अगर हम मान लें कि दोनों करंट कैरिंग कंडक्टर में अभी हमने देखा कि फोर्स की वैल्यू जो है किसके बराबर होती है, फोर्स की वैल्यू होती है आपकी Mu zero upon four pi two I one I two upon R into L. तो यहाँ पे क्योंकि ये जो कंडक्टर हैं ये आपके इनफाइनाइट कंडक्टर हैं, तो इनफाइनाइट कंडक्टर के लिए जो है हम करंट की वैल्यू को इनफाइनाइट कंडक्टर के लिए अगर हमें ये निकालना पड़े, फोर्स की वैल्यू निकालनी पड़े, तो ये बहुत ही डिफिकल्ट हो जाएगा। तो हम क्या निकाल लेते हैं यहाँ पे कि जो पर यूनिट लेंथ है, पर यूनिट लेंथ इस पे कितना फोर्स एक्ट कर रहा है, ठीक है, क्योंकि इनफाइनाइट कंडक्टर है, हमने यहाँ पे बताया है कि जो अगर हम इनफाइनाइट कंडक्टर हमने लिया है, इनफाइनाइटली लॉन्ग कंडक्टर है, तो इतने लंबे कंडक्टर के लिए अगर हम फोर्स को निकालें तो ये बहुत ही मुश्किल हो जाएगा। तो यहाँ पे फिर हम क्या करते हैं, हम फोर्स पर यूनिट लेंथ निकाल लेते हैं, फोर्स पर यूनिट लेंथ निकाल लेते हैं, ठीक है, कि अगर आपके पास ये कि पर यूनिट लेंथ में, पर यूनिट लेंथ में कितना फोर्स होगा उसकी वैल्यू को हम यहाँ पे निकाल लेते हैं। तो यहाँ पे फोर्स की वैल्यू है आपके पास F is equal to mu zero upon four pi two I one I two by R into L. तो अगर हमें फोर्स पर यूनिट लेंथ निकालना है यहाँ पे कि पर यूनिट लेंथ में फोर्स की वैल्यू कितनी होगी, तो ये हो जाएगा आपका mu zero upon four pi two I one I two upon R. तो अब हमें क्या बताना है, डेफिनेशन ऑफ वन एम्पियर बतानी है, डेफिनेशन ऑफ वन एम्पियर। तो अगर यहाँ पे हम I one को भी वन एम्पियर ले लें, आई टू को भी वन एम्पियर ले लें, आर को वन मीटर ले लें, तो mu zero upon four pi जो है वो आपका कितना बन जाएगा, वो वैल्यू हमें यहाँ पे निकालनी है, ठीक है। तो यहाँ पे हमें क्या करना है कि ये वाली जो वायर है, दोनों का जो करंट है अगर वो आपका वन एम्पियर का है, इस वायर में भी करंट आपका वन एम्पियर का है, इस वाली वायर में भी करंट आपका वन एम्पियर का है, दोनों के बीच का जो डिस्टेंस है वो आपका वन मीटर का डिस्टेंस है। तो फोर्स पर यूनिट लेंथ की जो वैल्यू होगी एफ बाई एल, वो हमारे पास क्या बचा था, mu zero upon four pi two I one I two by R, ये बचा था हमारे पास। तो I one की वैल्यू को भी अगर हम वन ले लें, इसकी वैल्यू को भी वन ले लें और इसकी वैल्यू को भी जो है वन ले लें, तो ये हो जाएगा, और आर की वैल्यू भी वन है, तो एफ बाई एल हमारे पास बचेगा, एफ बाई एल बचेगा हमारे पास mu zero upon four pi into two, ठीक है। और हमें पता है म्यू ज़ीरो की वैल्यू कितनी होती है, four pi into ten S to power minus seven. तो यहाँ पे, अ, म्यू ज़ीरो की वैल्यू होती है, तो mu zero upon four pi की जो वैल्यू होती है वो होती है आपकी ten S to power minus seven into two.
ठीक है? तो यहाँ पे हमें क्या करना था? यहाँ पे हमारे पास जो एफ़ बाई एल था, इसकी वैल्यू हमारे पास थी, ये आई हमारे पास mu zero upon four pi into two ठीक है? तो ये हो जाएगा आपका टू इंटू म्यू ज़ीरो की वैल्यू हमें पता है कितनी होती है, four pi into ten raise to power minus seven upon नीचे कितना है, फोर पाई। तो फोर पाई से फोर पाई कैंसिल हो जाएगा तो इसकी वैल्यू आपके पास कितनी निकलेगी, two into ten raise to power minus seven. तो यहाँ पे हमारे पास क्या निकला है कि जो फोर्स पर यूनिट लेंथ है वो कितना आएगा आपके पास, two into ten raise to power minus seven newton per metre, क्योंकि ये फोर्स पर यूनिट लेंथ है यानी कि न्यूटन पर मीटर। तो ये आपकी डेफिनेशन ऑफ वन एम्पियर होगी, ठीक है। तो यहाँ पे आपको ये डेफिनेशन लिखनी है कि one ampere is the current, कि एक एम्पियर आपका वो करंट होता है which flow each of the two parallel uniform linear conductor, ठीक है। तो दोनों करंट में जो आपकी infinitely long uniformly long conductors हैं, अगर उनमें जो करंट है वो आपका वन एम्पियर का फ्लो कर रहा है और आपने कितने डिस्टेंस पे उनको रखा हुआ है, वन मीटर के डिस्टेंस पे रखा हुआ है, और वे अगर करंट सेम डायरेक्शन में है तो वो अट्रैक्ट करेंगी और अगर अपोजिट डायरेक्शन में है तो वो रिपेल करेंगी। कितने फोर्स से, कितने फोर्स नहीं है, कितने फोर्स पर यूनिट लेंथ से, कितने फोर्स पर यूनिट लेंथ से वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करेंगी, two into ten to power minus seven, यानी कि कितने फोर्स पर यूनिट लेंथ जो है उन पे लगेगा, two into ten to power minus seven newton per metre का, ठीक है। तो अगर आपके पास दो इनफाइनाइटली लॉन्ग स्ट्रेट कंडक्टर हैं, दोनों में जो करंट है वो आपका वन एम्पियर का करंट है और दोनों को जो है आपने वन मीटर के डिस्टेंस पे रखा है, ठीक है। तो दोनों वायर्स कितने फोर्स पर यूनिट लेंथ, तो दोनों वायर पे कितना फोर्स पर यूनिट लेंथ लगेगा, वो लगेगा आपका two into ten to power minus seven newton per metre. तो ये आपकी डेफिनेशन ऑफ वन एम्पियर होगी। तो डियर स्टूडेंट, आज का ये जो टॉपिक है ये हमारा बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है। इसमें हमने किया है, यहाँ पे हमने किया है force between two parallel current carrying conductors. तो इसको जो है ये वाले टॉपिक को आपको बहुत ध्यान से देखना है। तो जैसे मैंने इसको बताया है, इसको आपको बुक में से भी स्टडी करना है, इसको नोट्स में से भी स्टडी करना है, और इसको आप बहुत जितनी ज़्यादा आप रिटर्न प्रैक्टिस करोगे उतना ही ज़्यादा अच्छा है। तो यहाँ पे हमने देखा कि दो कंडक्टर हैं, तो पहले कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड दूसरे पे फोर्स लगाती है और दूसरे कंडक्टर की मैग्नेटिक फील्ड पहले पे फोर्स लगाती है। फिर हमने देखा कि दोनों जो कंडक्टर हैं, दोनों कंडक्टर जो है एक दूसरे पे फोर्स लगा रहे हैं और दोनों का जो मैग्नीट्यूड होता है वो आपका सेम होता है। तो ये जो फोर्स है ये आपका सेकंड कंडक्टर पे फर्स्ट की वजह से लग रहा है और ये वाला फोर्स है आपका फर्स्ट कंडक्टर पे सेकंड की वजह से लग रहा है और दोनों का जो मैग्नीट्यूड है वो आपका सेम होता है, ठीक है। तो इसका मतलब हमने देखा कि दोनों वायर्स में जिनमें करंट आपका सेम डायरेक्शन में है ये एक दूसरे को अट्रैक्ट करती हैं, ठीक है। सिमिलरली जैसे जो मैग्नेट है वो एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं, ऐसे ही करंट कैरिंग कंडक्टर भी एक दूसरे को अट्रैक्ट करते हैं। फिर हमने इसमें डेफिनेशन ऑफ एम्पियर बताया कि अगर दोनों वायर्स में करंट आपका वन एम्पियर फ्लो कर रहा है और दोनों वायर्स के बीच का जो डिस्टेंस है वो आपका वन मीटर है, ठीक है। तो दोनों वायर्स जो है वो एक दूसरे पे जो फोर्स पर यूनिट लेंथ होगा वो कितना होगा, two into ten is to power minus seven newton per metre, ठीक है। तो ये डेफिनेशन होगी आपकी वन एम्पियर की। तो ये पूरा क्वेश्चन फाइव मार्क्स का आपके एग्जाम्स में आता है, तो इस क्वेश्चन की आपको बहुत अच्छे से प्रैक्टिस करनी है। Thank you.